बीमार हिरण की कहानी, एक सिखावत यात्रा। बहुत समय पहले की बात है, एक घने जंगल में एक बड़ा सा हिरण रहता था। वह हमेशा खेलने और दौड़ने की बजाय आराम करना पसंद करता था। वह अपने दोस्तों के साथ खूबसूरत घास की मिठास और पानी के किनारे उल्लासित वक्त बिताता था। परंतु एक दिन उसकी तबीयत खराब हो गई। उसकी शरीर में तेज बुखार और कमजोरी आ गई। हिरण के दोस्त चिंतित हो गए और उसे अपने पास बुलाकर पूछने लगे, हे दोस्त, तुम ऐसे क्यों पड़ गए हो? तुम्हें देखकर हमें बहुत चिंता हो रही है। हिरण ने उन्हें देखकर दर्द भरे आवाज में कहा, मुझे भूख भी नहीं लग रही है और बुखार भी है। मुझे लगता है मैं बीमार हूँ। उसके दोस्तों ने उसे उनके वन वैद्य के पास ले जाने की सलाह दी। वन वैद्य ने हिरण की जांच की और कुछ दिनों तक उसका उपचार किया। उसकी देखभाल में उसके दोस्त भी सहायक रहे। धीरे धीरे हिरण की सेहत सुधारने लगी। उसका बुखार कम होने लगा और उसकी शक्ति वापस आ रही थी। वन वैद्य ने उसे समझाया कि वन में खुद की देखभाल और स्वस्थ जीवनशैली का पालन करना कितना महत्वपूर्ण है। एक दिन, जब हिरण पूरी तरह से ठीक हो गया, उसने अपने दोस्तों से कहा, मैंने अपने बीमारी के दौरान बहुत कुछ सीखा है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हमें अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए और स्वस्थ जीवनशैली अपनानी चाहिए। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमारी सेहत हमारा सबसे मूल धन होता है और हमें उसकी सुरक्षा और देखभाल करनी चाहिए। एक स्वस्थ जीवनशैली अपनाने से हम बीमारियों से बच सकते हैं और खुद को खुशहाल रख सकते हैं।